कच्छा बार हमी के जिव विग्यान के देर हैं परिचारतियों को हमारे चैनल की तरफ से सुभासिरबाद परिचा अच्छा हो उन सभी का देखे जिव विग्यान के बहुत ही महतपुड कोश्चन इस वीडियो में रखे गए हैं इनको भी आप जरूर एक बार देख लें क्य तो पहला प्रसन इहां पर देखे अनिसेक जनन किस में होता है अनिसेक जनन ये मधमक्यों टर्कियों और रोटी फर्स में होता है दूसरा प्रसन देखे बहुत इंट्रोजन्स किस में सरावित होता है इंट्रोजन्स जो होता है ये लीरिंग कोशकाव में सरावित होता है जो लिडिंग को सकाय होती है और तिसरा देखें किन पादपो में सहजीवी संबंद होता है तो राजोबियम होता है और माई को राईजा होता है इनमें सहजीवी संबंद होता है चौथा देखें वनसागती की इकाई क्या होती है वनसागती की इकाई जीन होती है किसी भी जी बिमारी का नाम बताईए तो एंट अमीबा द्वरा आमीबी पेचिस होता है इंट अमीबा हिस्तोलिटी का स्वयम है उसी के द्वरा फैलता है और प्रस्नी निक्स्ट अठों घुरुड़ पोस्त में ग्रुड़ सुत्रों के संख्या इस घुना होती है और झेल परागी जो कुछ काया होती है, वो कैसी होती है, त्री गुडित होती है, डेंगू बुखार का वहाग कौन होता है, एदिज होता है, फिर अनिसेक फलन क्या है, तो देखें कुछ पादप में बिना परागड के और बगर निसेचन कहीं डायरेक्टली फल बन जाते हैं, उनको अनिसेक प्रितबास्ट क्समें होता है। और अगला प्रित्वाल होसारव कशूरत का है? तो विसाडू का नमानसिक पदार था DNA या RNA होता है जर्मजात उपाचाई तुरूटी कौन होता है तो जर्मजात उपाचाई जो तुरूटी होता है वो फिनाईल किटो नूरिया को बोलता है अगला कुशन है एक पराग कोस में पराग धानियों की संख्या कितनी होती है तो टोटल दो होती है पराग धानियों की संख्या दो होती है और अगला है प्रतेक प्रतिरच्ची अडू में कितने पाली पेप्टाइट सिंखलाई पाई जाती है तो चार वो होती है होता है टोटल संख्या उनकी चार हुती है पालिक हेयद सिंखलाओं कि मिंडल के दिशंक्र कई फिनो Cityपिंग अनुइपाथ क्या होता है वो 9 9 3 3 1 1 होता है गुड़सुत्र विकार का उधारण क्या होता है तो गुड़सुत्र तंतर में जो लगातार है वो इनर्जी अर्था तसर उर्जा किया हो सकता होती है 23 वाद के जीन अभीनेंतर की की निव किस एंजाइम की खुश्य होई थी जीन अभीनेंतर की की निव जो है वो प्रतिबंधन अंतह निकलियज जो एंजाइम था पती बंधन अंता निकलिये जो उसी से सुरू होती है परस्न पचीस है समजात तथा परस्न चोबी से समजात तथा समरूपता क्या है देखे समजात क्या बोलते है ऐसे अंग को जो मूल रचना और उदभाव में यानि उदपती में समान होते हैं उनका अलग होता है वो समजात क्या होता है तो ऐसे अंग जो रचना और उदभाव में भीन होते हैं लेकिन कार में एक जैसे होते हैं उनको समरूपता काते हैं परस्न अगला है 25 वा सुचमजीवों से प्राफ्त होने वाले दो अमलों का नाम बताईए दो जो सुचमजीव होते हैं एक तो होता है आग जैली कमल जो इसपरजिलस नाजर से प्राफ्त होता है दूसरा होता है फिमरी कैसिड राइजोपस इस्टोलोनोफियर से प्राफ्त होता है तो यूटलो हो राइजोपस इस्टोलो नीफर से प्राप्त होता है, अगला कुछन है कि दूद से दही कौन से बेक्टरिया बनता है, वो लेक्टो बैसिलस उल्गेरिकस बेक्टरिया होता है, प्रतिबंधन एंजाइम क्या है, तो वे एंजाइम जो DNA को विसिष्ट अस्कलों पर काटते हैं उनको प्रतिबंधन एंजाइम कहा जाता है, जैव विवित्ता छती के दो कारण होता है, जदे जदे अति दोहन होता है, फिर अवासी छतियां होती है, जिसके वज़ा से, अगला है जैव विवित्ता हाट इस पाठ क्या है, देखे, ऐसे जो है, छेतर होते हैं, जिनमें उ चितम अस्तर की जो प्रजातियां होती है, प्रजातियों की जो विवित्ता पाई जाती है, उनको हम जैवित्ता के अंतरगत रखते हैं, खास करके संकट गरस्त प्रजातियां मानी जाती हैं, तिस्वा है मेंडल ने मतर के पौधे पर कितने जोड़े विपरित प्रजातिय का द्यान किया था ओकुल साथ जोड़े जो है मतर के विपरित जोड़े रखे थे और अगला है कीटो द्वारा परागीत पौधों का नाम बताई ओ तो मक्का है अर्कीद है सब रखे गए हैं मानौ में गुरसुत्रों की संख्या कितनी होती है तेईस जोड़ी अर्था च्छ जिव जातियां होती है जिसमें सहजीवन पाया जाता है एक जिव दूसरे पराधारित होता है लेकिन दूसरा पहले पराधारित नहीं होता उसमें एक जिव को दूसरे से लाब होता है लेकिन दूसरे को पहले से न तुलाब होता है न कोई च्छती होती है इस परकार का जो kocus जीवड होता है उसी से फैलता है बायो पाइरेसी क्या है देखे बहुराष्ट्री जो कमपणिया होती है जयोशंसाधनों का बगेर प्रतिकर दीये प्रतिकर भुक्तान के ये ही अनाधिकृत रूप से संसाधनों का प्रयोग करती है उन्हें बायो पाइरेसी के इंतरगत रखा गया है और अगला है परागड के परकार लिखे देखे परागड मुखे रूप से दो परकार का होता स्वपरागड और परपरागड स्वपरागड में उसी पुस्प के पुस्प जो परागड होते हैं उसी के वर्तिकापर पहुचते हैं जबकि परपरागड में उसी प मा से भरूर तक पहुचाने का काम करता है बच्चे के अगला है मनुस्य में मादा जनन दंतर का उड़न करिए इसको आप देख लें अच्छे से देखने बहुत ही इंपर्टेंट है अगला है प्रकृतिक वरण का सिधान्त किस ने दिया था वो डार्विन थी जिन्होंने प्रकृतिक वरण का सिधान्त दिया था 45 में 45 है प्रकृतिक वरण करें इसको भी आप जरूर्ब चेकर कर जाएगा बायोगैस क्या है जिस में जो है कचरे से बायोगैस प्रोड्यूस किया जता है और खास करके हैं उसक्रिया ने अगला है मलेरिया का रुखिनक लग्षन और बचाओ इसको भी देख लेजिए लि इंग्रिंद हड को समझाना है बहुत इंपर्टेंट है DNA और RNA की पाली नेकलियूटाइड सिंखिला कर असानिक सर्चना देख लेजिए DNA और RNA में क्या अंतर है इसको भी इस्पेस्ट करिए प्रविक्ता का नियम इसको भी समझे उत्वादक और अब घाटक में क्या अंतर है यह सभी important question सभी कुछे करें बहुत बहुत धनेवा थांक्स